इतना देर क्यों हो रहा है? गोपाल का तबीयत खराब हो गया क्या? कोई तबीयत खराब नहीं है, रोज का वही नाटक है। इसका मतलब गोपाल रोज ही नाटक करता है। आज आने दो उसे, उसका खबर लेता हूँ। प्रणाम महाराज। इतना देर क्यों हुआ? क्या बताएं महाराज। क्या गोपाल, बहाना ढूंढ रहे हो क्या? <laughs> सुनो गोपाल, तुम दो ऐसे जंतुओं को मेरे सामने लाकर पेश करो जिसमें से एक होगा आभारी और दूसरा होगा अआभारी, समझे? आभारी और अआभारी महाराज, ऐसा जंतु मैं कहाँ पाऊंगा जो आपके सामने लाकर पेश करूं? कहाँ पाओगे कहाँ नहीं पाओगे ये मैं कैसे बता सकता हूँ गोपाल। मैं तुम्हें एक दिन का समय देता हूँ गोपाल, आभारी और अआभारी जंतु मेरे राज दरबार में लाकर पेश करो, और कैसे पेश करोगे ये तुम जानो। अगर तुम जंतुओं को पेश न कर सके तो नहीं लाओगे तो तुम्हें काल कोठरी में डाल दिया जाएगा। और क्या। <laughs> कोशिश करके देखता हूँ महाराज।
ये क्या जी, ऐसा जंतु कहाँ मिलेगा? क्या हुआ पिताजी, आप चुपचाप बैठे हैं? आपके दामाद जी आए हैं, उनसे बातचीत, उनका सेवा सत्कार नहीं कीजिएगा? देखिएगा, जब दामाद घर जाएंगे तो आप लोगों का शिकायत करेंगे।
नहीं करेगा, दामाद का जात ही ऐसा है। मतलब आभारी, जितना भी आदर सत्कार करो, खिलाओ पिलाओ, एक भूल होने से ही बस उनका काम ही है शिकायत शुरू। और क्या।
क्या बोले हैं, दामाद जात आभारी रहता है? हाँ, राजा के कहने के अनुसार आपको एक जंतु मिल गया, बस बच गया दूसरा जंतु, वो भी
वो भी कल सुबह तक मिल ही जाएगा। अभी थोड़ा खुली हवा में टहल आता हूँ, दिमाग भी ठंडा हो जाएगा और दूसरा जंतु भी ढूंढने में आसानी होगा।
आज अभी भी गोपाल नहीं आया है, लग रहा है डर गया है। प्रणाम महाराज। कौन बोला कि मैं डर के भाग गया? यह देखिए, मैं तो उपस्थित हूँ महाराज। मैंने दो जंतुओं को बोला था लाने के लिए, वो कहाँ है? हाँ महाराज, वो बाहर इंतजार कर रहे हैं। आज्ञा हो तो मैं अंदर लाऊं? वाह, जल्दी लेकर आओ। ये क्या, ये क्या, तुम राज दरबार में कुत्ते को लेकर आ गए? हाँ महाराज, गुस्सा मत होइएगा, ध्यान से सुनिए। ये कुत्ता सबका आभारी है। मालिक जितना भी मुसीबत में क्यों न पड़ जाए, वह अपने मालिक को छोड़कर कहीं नहीं जाता है। थोड़ा सा खाने को मिल जाए उसी में खुश हो जाता है, बहुत खुश हो जाता है। और ये है <laughs> मेरा दामाद। दामाद जात को जरा गौर से देखिएगा। आप अपने दामाद को जितना भी अच्छा खिलाओगे, आदर करोगे, उपहार दोगे, लेकिन इनका मन कभी नहीं भरेगा। इसलिए दामाद जात आभारी है। आभारी वाले का स्थान काल कोठरी में है। पहरी कहाँ हो? जी महाराज, गोपाल के दामाद को तुरंत काल कोठरी में डाल दिया जाए। जैसी आज्ञा महाराज। लेकिन महाराज, आप कभी ये सोचे हैं, आप, हम और ये सभी किसी न किसी के दामाद हैं, इसलिए महाराज अभारी जात में हम लोग भी आते हैं। आभारी को अगर सजा मिलेगी तो हम सबको सजा मिलना चाहिए। सचमुच गोपाल, तुमसे बहस में कोई नहीं जीत सकता। <laughs> ठीक है गोपाल, मैं तुम्हारे दामाद को आजाद किया और साथ में तुम्हें उपहार दिया 1000 स्वर्ण मुद्राएं। समझे गोपाल? यह लो। जय हो महाराज कृष्णचंद्र की जय हो। जय महाराज कृष्णचंद्र की जय हो।
जैसे सबका शुरुआत होता है वैसे ही अंत होता है। सुख, शांति और खुशियाँ इतना काफी नहीं है। फटीक मन्नू के मामा कुछ दिन उनके घर पे रहे। वो कुछ दिन हंसी खुशी गुजरा, लेकिन एक दिन।
सोच रहा हूँ कल शहर चला जाऊं।
ये क्या, अभी तो आए हैं भैया, कुछ दिन और रहिए भैया।
नहीं, बहुत दिन रह लिया मैं। घर पे तुम्हारी भाभी है, दो बच्चे हैं, जाना तो होगा ही।
ठीक है, आपको जो अच्छा लगे वही कीजिए।
तो आपके बच्चे पढ़ते हैं?
हाँ, पढ़ते हैं शहर के स्कूल में। तुम्हारे दोनों बच्चे ठीक से पढ़ते हैं?
हाँ, लेकिन फटिक।
क्यों, फटिक क्या करता है?
मन्नू पढ़ने लिखने में सही है, लेकिन फटिक के बारे में सुनिएगा तो गुस्सा आएगा आपको।
तो फटिक को मैं अपने साथ शहर ले जाऊं? अगर तुम्हारा फटिक जाना चाहे तो उसे ले जाऊंगा।
नहीं भैया, इसमें ना जाने की क्या बात है। क्यों फटिक, जाएगा तू? कहाँ? मामा के साथ शहर, ट्रेन, गाड़ी, बहुत सारा चीज देखेगा। हाँ जाऊंगा, मुझे गाड़ी पे बिठाइएगा, घोड़ा पे बिठाइएगा, बोलिए सब दिखाइएगा।
हाँ हाँ, दिखाऊंगा, गाड़ी पर बैठाऊंगा, घोड़े पर चढ़ाऊंगा, लेकिन उससे पहले तुम्हारी माँ की बात सुनना होगा।
क्या बात माँ? तुम्हारे मामा शहर के स्कूल में तुम्हारा दाखिला करवा देंगे, तुम मन लगा के पढ़ाई लिखाई करना, ठीक है? ठीक है, लेकिन कब जाएंगे शहर माँ?
कल सुबह ही।
शहर जाने की खुशी में फटिक रात भर सोया नहीं। शहर जाने के बारे में सोचते रहा। अगले दिन सुबह सुबह ही फटिक अपने मामा से जाकर पूछा।
मामा, खा पी के हम लोग निकलेंगे?
हाँ,
मामा, शहर क्या यहाँ से नाव में जाना होगा?
पहले थोड़ा दूर नाव में, उसके बाद स्टीमर में।
फटिक, तू मुझे छोड़कर अकेले शहर जा रहा है, तुझे तकलीफ नहीं हो रही है? धत, आप मुझे सिर्फ मारते हैं, डांटते हैं। मैं तो शहर चला जाऊंगा तो आप मुझे डांट नहीं पाइएगा, मैं तो बहुत खुश हूँ। <laughs> कब आएगा इस लड़के को अकल।
देखते ही देखते शहर जाने का समय आ गया।
मन्नू, अब मैं शहर जा रहा हूँ। मैं अपना सारा खिलौना, घोड़ा, गाड़ी सब तुझे दे के जा रहा हूँ। भैया।
चलता हूँ बहन।
माँ, जा रहा हूँ। ठीक है बेटा, जय माता रानी।
फटिक अपने मामा के साथ शहर के लिए रवाना हो गया। स्टीमर में चलते चलते देखा एक विचित्र दृश्य।
एक पाँव आगे बढ़े ना, दो पाँव आगे बढ़े ना, तीन पाँव आगे बढ़े ना।
मामा, ये क्या कर रहे हैं?
पानी नाप रहे हैं,
मामा, शहर कब पहुँचेंगे?
पहुंचने वाले हैं, थोड़ा और देर।
उनका यात्रा खत्म हुआ। वो लोग पहुंच गए शहर। फटिक का मामा फटिक को लेकर अपने घर गए। घर पहुंचने के बाद घटा घटना बहुत सा।
आज बस यही तक, बाकी का घटना बाद में।
महाराज, कल रात मेरे घर डकैती हो गई। डकैत सब कुछ लूट कर लेकर गए महाराज। आज गोपाल के घर डकैती करेंगे। सुना हूँ वह बहुत चालाक है, मुझे किसी मुसीबत में तो नहीं फंसाएगा। अधिक उछल कूद करेगा तो मेरे पास तो यह है, एक ही बार में उसका सिर धड़ से अलग कर दूंगा। मुझे तो थोड़ी डर लग रही है। अरे इतना मत सोचो तो देखा जाए, अभी रात तो होने दो। अरे जाओ जाओ, जो सोच रहे हो वह कभी नहीं होगा। दरवाजा तोड़कर ढुकने के आगे ही मैं छत खोल कर आऊंगा, उसके बाद सब माल लेकर चंपत हो जाऊंगा। चारों तरफ तो शांत है, अंधकार। गोपाल का घर भी तो अंधकार है, लगता है सो रहा है। यही तो अवसर है। सारा गांव सोया हुआ है, यही तो मौका। चलिए सरदार जी।
ए जी सुनिए सुनिए, ए जी,
क्या हुआ?
घर में चोर आया है।
चोर?
अरे गोपाल, दरवाजा खोलो, नहीं तो मैं अभी तोड़ दूंगा।
ए जी क्या होगा, लग रहा है दरवाजे पे डाकू आए हैं। ए जी क्या होगा, ऊपर चोर बाहर डाकू।
ओफ, चुप रहो, जो बोल रहा हूँ वह सुनो।
अरे यह तो गजब हो गया, डकैत भी आ गए हैं। अभी मैं क्या करूं? माँ काली तुम्हारा ही सहारा है, डकैतों के हाथ से रक्षा करो माँ।
लक्ष्मी, जो बोला हूँ याद रखना।
अरे गोपाल दरवाजा खोलो, गोपाल दरवाजा खोलो जल्दी, नहीं तो दरवाजा तोड़ दूंगा।
सुनो, कोई है, बचाओ, मेरे घर में डाकू आए हैं।
चुप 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 एकदम। घर का मालिक कहाँ है? तिजोरी की चाबी कहाँ है? जल्दी बोलो, नहीं तो सिर धड़ से अलग कर देंगे।
ओ, घर के ऊपर छिपे हुए हैं और उनके पास ही संदूक की चाबी है।
अरे सत्यानाश हुआ, यह कौन सी मुसीबत है? अरे बाप रे, मैं कैसे फंस गया? अरे डकैत भाई, अरे डकैत भाई, मैं इस घर का कोई नहीं हूँ। जाओ तो उसे पकड़ कर ले आओ अभी। ठीक है सरदार।
बोलो, तिजोरी की चाबी कहाँ है? अरे डकैत भाई, विश्वास करो, घर की चाबी नहीं जानता। सीधे से नहीं बोलोगे ना? अरे डकैत भाई, मुझे मत मारो, मत मारो, मैं कुछ नहीं जानता। नहीं जानते हो ना, अब जानोगे। अरे बाप रे बाप, सारा गांव जग गया। अब नहीं, चलो भागो।
लक्ष्मी, तुम ठीक हो ना?
हाँ जी, इस चोर की कृपा से ठीक हूँ।
मार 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 मार, मारो मारो मारो।
नहीं नहीं नहीं, इसे क्यों मार रहे हो? मत मारो, क्योंकि
क्यों मालिक? अरे मालिक, मैं पेट के लिए चोरी करता हूँ। अच्छा काम पाते ही मैं यह काम छोड़ दूंगा। माँ काली की कसम खाता हूँ।
बहुत अच्छा, तो कल से मेरे खेत में काम करने चले आना। भोजन कपड़े छोड़कर महीने में 2 रुपए दूंगा। क्यों, करेगा ना?
हाँ मालिक, जरूर करूँगा। सचमुच गोपाल, तुम्हारे जैसे उदार हृदय वाला व्यक्ति मैं कभी नहीं देखा।
<laughs> सब भगवान की कृपा है।
एक दिन एक शहर का चूहा और गांव के चूहे में दोस्ती हुई। हाँ भाई, तुम कहाँ रहते हो?
मैं शहर में रहता हूँ, एक बड़े महल जैसे घर में। और तुम कहाँ रहते हो दोस्त?
मैं उस झील के उस पार एक छोटे से गांव में रहता हूँ। हम लोगों का एक छोटा सा गांव है, उस गांव में छोटे छोटे घर है, मैं वहीं रहता हूँ। तुम्हारे जैसा महल जैसे घर में नहीं है। मैं तो कभी उतना बड़ा घर देखा ही नहीं।
जानते हो, हम लोग शहर में ना बहुत ही आराम से रहते हैं, कोई टेंशन नहीं। वहाँ पे तो विभिन्न प्रकार के खाना किचन में ही रहता है, सिर्फ छिप छिप के जाओ और खाओ। हाँ, हम लोगों को एकदम टेंशन नहीं है शहर में।
सच में दोस्त, ये तो बहुत ही अच्छी बात है। तुम्हें तो खाना ढूंढने जाना ही नहीं पड़ता होगा, इतने सारे खाना किचन में ही तैयार रहता है।
हाँ दोस्त, सच बोल रहा हूँ मैं। शहर में तो लाइफ ही निराली है, वहाँ तो हमेशा आराम आराम है। वहाँ धूप में जलना नहीं पड़ता, बारिश में भीगना नहीं पड़ता। इतना बड़ा घर है कि कहीं भी किसी भी कोने में बस छिप के रह जाओ, कोई टेंशन ही नहीं, आराम ही आराम। तो दोस्त एक दिन आना मेरे शहर में।
हाँ दोस्त, जब हम दोनों में दोस्ती हो ही गई है तो आना जाना तो लगा ही रहेगा।
मैं आऊँगा किसी दिन तुम्हारा शहर घूमने। तुम्हारी बातें सुन के लग रहा है तुम्हारा शहर बहुत ही आकर्षित है, लेकिन इससे पहले तुम्हें एक दिन मेरे गांव में आना पड़ेगा। हमारे गांव में तो तुम्हें शहर जैसा आराम नहीं मिलेगा, लेकिन शुद्ध हवा और ताज़ी ताज़ी खाना, और गांव में बहुत सी जगह है घूमने के लिए।
ठीक है दोस्त, मैं तुम्हारी बात ही मान लेता हूँ। मैं पहले तुम्हारा गांव घूमने आऊँगा, फिर तुम आना मेरे शहर घूमने।
ठीक है ठीक है, फिर तुम आज ही चलो मेरे साथ मेरे गांव।
इतना जब बोल ही रहे हो तो चलो दोस्त।
दोनों दोस्त निकल पड़े गांव में घूमने के लिए। गांव के चूहे ने शहर के चूहे को विभिन्न जगह घुमाया। ओ देखो दोस्त, वो है हम लोगों का मैदान, हम लोग वहाँ पे खेलते हैं।
वाह, ये तो बहुत ही अच्छा मैदान है, बड़ा है। हम लोग के शहर में तो ऐसा नहीं है। हम लोग के शहर में तो मैदानों में बड़ी बड़ी फ्लैट बन गई है।
क्या करोगे बोलो, जहाँ जैसा वहाँ वैसा ही ना होगा। अच्छा वो देखो, वो है हम लोग का तालाब, हम लोग वहाँ नहाते हैं।
अरे ये तो कितनी सुंदर नीले नीले पानी है। हम लोग के शहर में ऐसा नहीं, वहाँ पर तो सिर्फ टंकी का ही पानी है।
नहीं, अब हम लोग बहुत घूम लिए, चलो अब घर चलते हैं। बहुत भूख लगी है, चलो लंच का टाइम हो गया है, चलो चलते हैं घर।
हाँ मेरा भी, चलो लंच करते हैं।
दोनों मिलके घर गए लंच करने के लिए। लंच में साधारण खाना शहर के रईस चूहे को पसंद नहीं हुआ।
क्या दोस्त, ये सब क्या खाते हो? इस सब खाने में क्या टेस्ट है? खाना खाना हो तो चलो मेरे साथ मेरे शहर, देखना वहाँ के खानों में कितना टेस्ट है। विभिन्न प्रकार के विभिन्न प्रकार प्रकार के टेस्ट टेस्ट के खाने। चलो आज ही चलो मेरे साथ चलो। ठीक है दोस्त, चलो अब चलो, जल्दी चलो मेरे साथ।
ठीक है फिर चलो, देखता हूँ कैसा है तुम्हारा शहर।
दोनों दोस्त शहर के लिए निकल पड़े। शहर पहुंचते ही पहले उन्हें इंतजार करना पड़ा 2-3 घंटा घर में प्रवेश करने के लिए। जानते हो दोस्त, अच्छे खाने के लिए थोड़ा इंतजार करना पड़ता है। क्यों, ठीक बोल रहा हूँ ना?
ठीक बोल रहे हो तुम।
बहुत दूर से आए हो, भूख तो लगा होगा। चलो चलते हैं किचन में, जाके देखना वहाँ पे कितना सारा अच्छी अच्छी खाना है।
हाँ भूख लगा है सच में, चलो खाना खाने चलते हैं।
उसके बाद दोनों दोस्त निकल पड़े किचन में खाने के खोज में। वहाँ पे ढेर सारे खाना रखे थे, टेस्टी टेस्टी। वो लोग जैसे ही खाना खाने गए वैसे ही घर की मालकिन आ गई। तभी वो लोग खाना छोड़ छाड़ के वहाँ से भाग पड़े। दोस्त, तुम्हारे शहर में बहुत ही अच्छी अच्छी खाना है और आराम भी, लेकिन कुछ भी नहीं खा पाते हैं। हमेशा डर डर के ही यहाँ पे रहना पड़ता है। इससे अच्छा तो मेरा गांव है, वहाँ पे आज़ादी है। बिना आज़ादी के भरपेट कोई खाना नहीं खा पाता है। इससे अच्छा तो मेरी गांव ही है। ठीक है, मैं चलता हूँ अब।